हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एजुकेशन चैनल पर। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। तो आज अपने इस वीडियो में हम, जैसा कि पिछले वीडियो में बताए थे आप सभी को कि हम प्रश्नों की श्रृंखला लेके आने वाले हैं, तो ये वो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पिछले एग्ज़ाम में previous year question है, किसी न किसी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं। तो ये आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे क्योंकि क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अगर आज चैनल पर नए आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? Option A Sir John Marshall, option B Sir Alexander Cunningham, option C Stella Kramrisch, option D K N Dikshit. तो राइट आंसर आपका होता है option B, option B Sir Alexander Cunningham. भारतीय पुरातत्व के जनक किसे कहे जाते हैं? सर अलेक्जेंडर कनिंघम कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है, सबसे पुरानी ज्ञात कलाकृति है। Option A Bhimbetka petroglyphs, option B Badami गुफाएं, ऑप्शन सी अजंता गुफाएं, ऑप्शन डी एडक्कल गुफाएं। ये पीजीटी 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। सबसे पुरानी ज्ञात कलाकृति कौन सी है? ऑप्शन ए भीमबेटका पेट्रोग्लिफ्स। भीमबेटका की गुफाएं सबसे पुरानी हैं। इसी के कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु हम आपको बता देते हैं। भीमबेटका गुफा चित्रों की खोज उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में विक्रम विश्वविद्यालय उज्जैन के प्रोफेसर श्री वी एस वाकणकर ने किया था। भीमबेटका को जू रॉक शेल्टर भी कहा जाता है। भीमबेटका गुफा चित्रों में सबसे अधिक अगर रंग की बात की जाए तो लाल रंग, गेरुए रंग का प्रयोग किया जाता है। और यहाँ का जो प्रमुख चित्र है शिकार नृत्य का चित्र, ये भीमबेटका गुफा से ही प्राप्त हुआ है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री, तराशे गए चमकीले पदार्थों के औजार कहाँ प्रयोग किए गए? ऑप्शन ए पुरा पाषाण काल, ऑप्शन बी मध्य पाषाण काल, ऑप्शन सी नौ पाषाण काल, ऑप्शन डी ताम्र पाषाण काल। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, तराशे गए चमकीले पत्थरों के औजार कहाँ प्रयोग किए गए? नौ पाषाण काल में। ऑप्शन सी राइट आंसर। और ये पीजीटी 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु भी हम आपको बताते चलते हैं साथ में।
नवपाषाणकालीन मानव पॉलिशदार पत्थर के बने हथियारों का प्रयोग करते थे। नवपाषाणकालीन मानव सर्वाधिक पत्थर की बनी कुल्हाड़ी का प्रयोग किया और पॉलिश लगाने की कला का आरंभ अगर पूछा जाए कि किस युग से हुआ तो वो नवपाषाण युग से ही हुआ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर, उस विकल्प यानी उत्तर का चयन करें जो रायगढ़ के पूर्व ऐतिहासिक कला का हिस्सा नहीं है। ये टीजीटी 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। Option A Udayagiri, option B Amar Gufa, option C Basana Jhar, option D Botalda. तो राइट आंसर इसका है ऑप्शन ए उदयगिरी। उदयगिरी गुप्तकालीन गुफा है। मध्य प्रदेश के विदिशा के निकट स्थित उदयगिरी गुफा से प्राप्त वराह प्रतिमा अपने पौराणिक आख्यान तथा शिल्प सौंदर्य के कारण प्रसिद्ध है। उदयगिरी गुफा रायगढ़ के पूर्व ऐतिहासिक कला का हिस्सा नहीं है, तो इसमें यही पूछा गया है। और मध्य प्रदेश की रायगढ़ का पूर्व ऐतिहासिक कला का हिस्सा कौन-कौन से स्थान है? अमर गुफा, बसाना झार, बोटाल्डा, सिंघनपुर, कबरा पर्वत, कर्मागढ़, खैरपुर, बोतालदा। रायगढ़ के प्रागैतिहासिक कालीन चित्र प्राप्त हुए हैं। रायगढ़ से हमें प्रागैतिहासिक कालीन चित्र प्राप्त हुए हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव, भीमबेटका की पाषाण गुफाएं स्थित हैं, कहाँ स्थित हैं? ऑप्शन ए सतपुरा की पहाड़ियों में, ऑप्शन बी विंध्याचल की पहाड़ियों में, ऑप्शन सी गंधमर्दन की पहाड़ियों में, ऑप्शन डी छोटा नागपुर पहा-, पठार में। तो इसका राइट आंसर होता है, और ये टीजीटी 2016 में पूछा गया है, तो हमें भीमबेटका की पाषाण गुफाएं कहाँ स्थित हैं? इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी विंध्याचल की पहाड़ियों में। भीमबेटका की गुफाएं हैं विंध्याचल की पहाड़ियों में। भीमबेटका के कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु भी आपको बता देते हैं कि भीमबेटका गुफा चित्रों में सबसे अधिक गेरुए रंग का प्रयोग किया जाता है और भीमबेटका से प्राप्त चित्र अधिकतर दीवार एवं छत पर बनाए गए हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भीमबेटका की गुफाएं किस शहर के नज़दीक हैं? Option A Calcutta, option B Bhopal, option C Pune, option D Aurangabad. इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी भोपाल। भीमबेटका की गुफाएं किस शहर के नज़दीक है? भोपाल के नज़दीक। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर सात, पुरा पाषाण काल के दौरान बने भीमबेटका के चित्र हैं। ऑप्शन ए हाथी, जंगली सांड और बाघ की। ऑप्शन बी भाले के साथ शिकार करते मानव। ऑप्शन सी मेंढक और सांप। ऑप्शन डी जेबरा और बकरी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए हाथी, जंगली सांड और बाघ की। पूरा पाषाण काल के दौरान भीमबेटका के चित्र कहाँ हैं? ये क्या बने हैं? हाथी, जंगली सांड और बाघ के चित्र। कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु है। भीमबेटका गुफा के पहले स्तर के चित्रों में शिकार, नृत्य, हिरण, बारहसिंघा, सुअर, रीछ, जंगली भैंसे, घोड़े, हाथी, अस्त्रधारी घुड़सवार इनके चित्र मिलते हैं। और भीमबेटका गुफा के दूसरे स्तर में चित्रों में मानव को जानवरों के साथ अंतरंग मित्र के रूप में दिखाया गया है। मानव ने खेती व पशुपालन के तरीके भी समझ लिए थे। आखेटक, कृषक, वाले आदि का चित्र भी बनाए थे। तो भीमबेटका की गुफाएं दो स्तर में हैं। पहले स्तर में चित्र जो है वो हमने बता दिया और दूसरे स्तर के चित्रों को भी बता दिया। भीमबेटका गुफा से प्राप्त सामग्री तीस हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व की है और भीमबेटका गुफा में लगभग छह सौ गुफाएं मिली हैं, लेकिन उनमें से दो सौ पचहत्तर गुफाओं में चित्रों के केवल अवशेष मिले हुए हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर आठ है, पूर्व ऐतिहासिक कला केंद्र रायगढ़ स्थित है। कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए बिहार में, बिहारी में, ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन सी महाराष्ट्र में, ऑप्शन डी छत्तीसगढ़ में। इसका राइट आंसर होता है ऑप्शन डी। पूर्व ऐतिहासिक कला केंद्र रायगढ़ कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में स्थित है। ये टीजीटी 2016 में पूछे गए क्वेश्चन हैं। तो रायगढ़ में स्थित गुफा बोतालदा गुफा से हिरण का चित्र मिला है, छिपकली, जंगली भैंसे, जंगली भैंसे का शिकार करते मानवाकृतियाँ, नाचते युद्ध करते पालतू पशुओं के सजीव चित्र भी मिले हैं और ये चित्र गेरुए तथा रामरथ जैसे भूरे रंगों से बने हैं। रायगढ़ रियासत में माठ नदी के किनारे स्थित सिंघनपुर गुफा से प्राप्त चित्र। सिंघनपुर गुफा के द्वार पर असंयत कंगारू के चित्र हैं। घोड़ा, बारहसिंघा, हिरण, भैंसा, सांड, सूंड उठाए हाथी, खरगोश, जंगली सांड को पकड़ते हुए, बच्छी से छेदते हुए आखेटकों के चित्र, घायल भैंसा बुरी तरह से तीरों से बंधा हुआ दम तोड़ रहा है। तो ये चित्र भी रायगढ़ रियासत में सिंघनपुर गुफा से मिला है। रायगढ़ क्षेत्र में प्राप्त गुफाएं कौन कौन सी हैं? कबरा पर्वत, कर्मागढ़, खैरपुर, बोतालदा में अनेक शिलाश्रय गुफाएं मिले हैं। रायगढ़ जो कि मध्य प्रदेश का प्रमुख जनपद था, तो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन, भीमबेटका गुफा के चित्र हैं। ऑप्शन ए बुद्ध जातक कहानियाँ, ऑप्शन बी भगवान शिव, ऑप्शन सी सांप्रदायिक सभा, ऑप्शन डी झरनों का चित्र। तो भीमबेटका गुफा के चित्र इनमें से कौन से हैं? ऑप्शन सी राइट आंसर है सांप्रदायिक सभा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन, पचमढ़ी की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित है? Option A Chhattisgarh, option B Madhya Pradesh, option C Karnataka, option D Tamil Nadu. Right answer option B, Pachmarhi की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं? मध्य प्रदेश में। और पचमढ़ी पहाड़ियों के कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु, पचमढ़ी गुफा में पचास करीब दरिया गुफाएं हैं। इन सभी गुफाओं में प्रागैतिहासिक कालीन चित्र मिलते हैं। पचमढ़ी की पहाड़ियाँ महादेव पर्वत श्रृंखला में स्थित है, जो कि मध्य प्रदेश राज्य में है। पचमढ़ी गुफा चित्रों को प्रकाश में लाने का श्रेय डी एच गार्डन को होता है। 1936 ईस्वी में पचमढ़ी चित्रों के संबंध में रेखा चित्रों तथा फलक चित्रों सहित एक विशद लेख प्रकाशित किया डी एच गार्डन ने। पचमढ़ी में तीन श्रेणियों के चित्र प्राप्त हैं। पहले स्तर में तख्ती नुमा, डमरू नुमा व मानवाकृतियों को बनाया गया है। दूसरे स्तर में वे चित्र आते हैं जिसमें आकृतियों का रूप विन्यास बेडौल, ओजपूर्ण एवं असंतुलित है। बात करें अगर तीसरे स्तर में, तो तीसरे स्तर में आकृतियाँ कुछ स्वाभाविक बन पड़ी हैं, जैसे घरेलू जीवन तथा सामाजिक जीवन से मिलते हैं चित्र। पचमढ़ी गुफा से प्राप्त चित्र कौन-कौन से हैं? आखेट के लिए प्रस्थान करते, शहद एकत्रित करते हुए, घुड़सवार योद्धा, वाद्य यंत्रों को बजाते हुए वादक, शस्त्रधारी सैनिक इत्यादि ये प्रमुख चित्र हैं पचमढ़ी गुफा से प्राप्त। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन, मिर्जापुर के पूर्व ऐतिहासिक चित्रों में हम किसकी छवियां देख सकते हैं? ऑप्शन ए घोड़े और हाथी, ऑप्शन बी हिरण और zebra, option C Buddha, option D मुर्गी और कौवे। तो राइट आंसर है ऑप्शन ए, मिर्जापुर के पूर्व ऐतिहासिक चित्रों में हमें घोड़े और हाथी की छवियां देखने को मिलती हैं। अगर बात करें मिर्जापुर ऐतिहासिक चित्र में कौन-कौन सी छवियां दिखाई देती हैं, तो घोड़े और हाथी की। और मिर्जापुर क्षेत्र की गुफाओं में गैंडा, हिरन, सुअर, बारहसिंगा का चित्रण अत्यधिक स्वाभाविक व यथार्थता से पूर्ण है। सुरहो घाट क्षेत्र से शाही का आखेट, हाथ के छापे, मानवाकृतियां व पशु चित्र, सुअर के आखेट का चित्र भी गेरू रंग में अंकित है मिर्जापुर क्षेत्र में। लिखुनिया क्षेत्र से पशु आखेट, हाथी का शिकार, नृत्यवादन व नृत्यवादन में मस्त व्यक्तियों का समूह, घुड़सवार, पालतू हथनी का चित्र गुफा की भित्तियों एवं छतों पर बनाए गए हैं।
विजयगढ़ गुफा में तीन आदमियों को लाला पी, लाल, पीला तथा सफ़ेद रंग से बनाया गया है। करियाकुंड से बारासिंघा का पीछा करते हुए धनुर्धारियों का चित्र मनोहारी है। घोड़ मंगल से गेरुए रंग से पूरक शैली में गेंडे के शिकार का एक महत्वपूर्ण चित्र मिला है। मालवा से तीन दंडधारी अश्वारोही अपने अपने घोड़े की रास्ता में पैदल चल रहे हैं। बिना पहिए की गाड़ी का चित्र भी मालवा से मिला है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, मिर्जापुर की गुफाएं किस राज्य में स्थित है? Option A Maharashtra, option B Madhya Pradesh, option C Uttar Pradesh, option D Bihar. तो मिर्जापुर की गुफाएं ऑप्शन सी उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। और कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु भी हैं जो कि मिर्जापुर में कौन-कौन सी गुफाएं स्थित हैं? कोहवर, विजयगढ़, सौहरी रॉक, सुरहो घाट, भलडारिया, लिखुनिया, घोड़मंगर। यहाँ छतों और दीवारों पर पाँच हजार ईसा पूर्व के चित्र भी मिलते हैं। सुरहो घाट से प्राप्त चित्र हैं शाही का आखेट, हाथ के छाप, सुअर का आखेट। तो ये सब इम्पोर्टेंट चित्र हैं। और लिखुनिया कहाँ स्थित है? गरई नदी के किनारे स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तेरह, भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो भारतीय पुरातत्व का जनक सर अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है। भारतीय पुरातत्व का जनक यानी कि पिता सर अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना कब हुई? तो अठारह सौ इकसठ ईस्वी में हुई और भारतीय पुरातत्व विभाग का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारतीय पुरातत्व विज्ञापन का जनक किसे समझा जाता है? Option A sir John Marshall, option B sir Mortimer Wheeler, option C sir Alexander Cunningham, option D sir Marc Aurel Stein. इसका राइट आंसर है option C sir Alexander Cunningham. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, प्रागैतिहासिक चित्र सामान्यतया निर्मित किए गए हैं। ऑप्शन ए तैल पेस्टल से, ऑप्शन बी जल रंग से, ऑप्शन सी स्याही से, ऑप्शन डी गेरू व चारकोल से। ये पीजीटी 2000 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, प्रागैतिहासिक चित्र सामान्यतः गेरू व चारकोल से निर्मित किए गए हैं। प्रागैतिहासिक चित्रों के विषय में कुछ बिंदु है इंपॉर्टेंट। प्रागैतिहासिक चित्र नौपाषाण काल के हैं। नौपाषाण काल के मानव का प्रमुख केंद्र बेल्लारी था। ये क्वेश्चन भी एक बार आया हुआ है। अठारह सौ बानवे में एम फॉसेट ने बेलारी नामक स्थान से दक्षिण भारत के प्रागैतिहासिक काल के शिलाखंड चित्रों की खोज की, जिसका धरातल शिलाखंड एवं विषय आखेट रहा। प्रागैतिहासिक चित्रों में अधिकांश चित्र गेरुए रंग के हैं। चित्रों के स्थायी बनाने के लिए, चित्रों को स्थायी बनाने के लिए जानवरों की चर्बी में रंग मिलाकर चित्रों पर लगाया जाता था। इस समय के चित्रों में प्राकृतिक रंगों का ही प्रयोग किया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु थे प्रागैतिहासिक काल के चित्रों के, जो मैंने आपको बताए। फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो उसको कमेंट बॉक्स में करें। तो चलिए, आज का ये पंद्रह क्वेश्चनों का सीरीज है। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर पंद्रह क्वेश्चनों को लेकर आएंगे, तो उन, उस वीडियो को देखने के लिए आप चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, जिससे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye. Thanks for watching my video.